बात करें यहाँ से अगर आप सोयाबीन की, तो सोयाबीन का दिसंबर वादा देख रहे हैं तिरसठ सौ साठ पर ट्रेड करता नजर आ रहा है। आज देख रहे हैं कि सोयाबीन में हमने ढाई फीसदी की करेक्शन तो शाम में बनती नजर आ रही है। वहीं दोपहर की कारोबारी सत्र में हमने सोयाबीन में एनसीडीएक्स के दिसंबर वायदे में तीन फीसदी की गिरावट बनती देखी थी लगभग। आपको बता दें कि ओमिक्रॉन ने भारत में दस्तक दे दिया है और अब किसानों को चिंता सताने लगी है कि उन्होंने जो सोयाबीन इतने महीनों से मेहनत करके कीमतें बढ़ाने के लिए स्टॉक करके रखी हुई थी, कहीं उसके दाम ना घट जाएं। इसकी वजह से किसानों ने अब अपनी सोयाबीन की बिकवाली करना शुरू कर दी है। आपको बता दें कि किसानों ने लगभग तीन महीने से ज़्यादा सोयाबीन का स्टॉक करके रखा हुआ था, लेकिन अब धीरे-धीरे बिकवाली शुरू कर दी है। दूसरा, उनको ये भी चिंता सता रही है कि पोल्ट्री के कहने पर कहीं सरकार सोया खली का आयात ना कर दे, जैसा सरकार ने पहले करा था। लेकिन सरकार साफ कर चुकी है, सरकार सोया खली का आयात नहीं करेगी, तो किसानों को उससे, लेकिन जो किसान है उनको अभी भी चिंता सता रही है कि सरकार कहीं आगे जाके कोई अपना दूसरा फैसला ना ले दे जिसकी वजह से उनकी सोयाबीन के दाम गिरते नजर आए। तो इसलिए अब किसानों ने मजबूरी में धीरे-धीरे सोयाबीन को लिक्विडेट करना शुरू कर दिया है। वहीं दूसरा, विदेशों के ऊपर नज़र डालें तो साउथ अमेरिका के अंदर अच्छी बारिश के चलते सोयाबीन के उत्पादन में कुछ बढ़ोतरी संभव है, जो कि वैश्विक सप्लाई में सोयाबीन में कुछ मददगार साबित हो सकता है। वहीं से बात करें अगर जो नोपा की यानी national oil seed processors association का जो आंकड़े निकल के सामने आए, उनके अनुसार अक्टूबर के मुकाबले नवंबर में जो क्रशिंग है सोयाबीन की, यानी जो सोयाबीन की जो पेराई है, उसमें ढाई फीसदी की गिरावट बनती नजर आई है, जिसकी वजह से सोयाबीन में इसका जो रुख है वो कुछ सकारात्मक देखने को मिल सकता है भारतीय तेल तिलहन के बाजार पर। लेकिन ये जो तेजी का जो रुख है ये कितने दिन तक कायम रहता है ये देखने वाली बात होगी, क्योंकि सोयाबीन पर अभी वैश्विक बाजारों का बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं होता है। वह जो वैश्विक तेल तेल तिलहन बाजार हैं वो भारतीय तेल तिलहन की कीमतों पर काफ़ी अहम योगदान देते हैं, क्योंकि जो भारत है पूरी पूर्ण रूप से आत्मनिर्भर नहीं है खाद्य तेलों के मामले में, जिसकी वजह से भारत को काफ़ी बड़े पैमाने पर खाद्य तेल का आयात करना पड़ता है विदेशों से। और अगर विदेशों में कुछ भी घटबढ़ होती है, कीमतें घटती हैं या बढ़ती हैं, तो उसका असर भारत की तेल तिलहन की कीमतों पर ज़रूर पड़ता नजर आता है। और वही हमने सोयाबीन पर भी ऐसे होते हुए देखा। अभी हाल फिलहाल में वायदा बाजार की बात करूं तो अगर सोयाबीन में एक सीमित दायरा रहेगा जो नीचे में 6000 से लेकर ऊपर में अड़सठ सौ तक का रहेगा। अभी कीमतें इसी दायरे में घूमती नजर आएंगी। लेकिन कुछ मार्केट एक्सपर्ट्स का ये भी मानना है कि सोयाबीन हो सकता है कि जनवरी 2022 तक 7000 का भी लेवल वायदा की कीमतों में दिखा दे। तो जिन किसानों ने सोयाबीन अपना स्टॉक कर रखा है, तो हो सकता है कि नया साल उनके लिए कुछ खुशखबरी वाला साबित हो जाए, अगर कोई फैसले नहीं आते हैं और कुछ नीतियाँ नहीं आती हैं तो। वहीं हाजिर वहीं बात करूँ वायदा की, तो वायदा में एक्सपर्ट्स के मुताबिक सोयाबीन 7000 तक जाती नज़र आ सकती है या फिर उसके आसपास जाती हुई नज़र आ सकती है। अड़सठ सौ तक और 6900 तक तो हमने देख ली है और 7000 तक के भी लेवल दिखा सकती है अभी सोयाबीन जनवरी 2022 तक। अभी मार्केट एक्सपर्ट्स का ये मानना है।